लो स्टूडेंट स्वागत है आप सभी का एक बढ़ फिर से हमारे इस ओफिशल उटुप चैनल में जिसका नाम है एस्टोल सॉलिशन मैं चैन्दन कुमार हादिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ सो आज की इतने वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो स्कूल ऑफ उपर लेंनिंग के स्टूडेंट्स है second semester के students है, उन सभी के पास में BA program का course है और उन सभी का political science का exam जो है, वो 28 अगस्त को है तो आज की नए वीडियो उन सभी students के लिए important है और इसके अलावा further जो आगे के students देख रहे हैं और वो राष्टरपती की शक्तियों को पढ़ना चाहते हैं उन सभी के लिए important है चाहे वो किसी भी college के किसी भी university के आप सभी को अगर राष्टरपती की शक्तिया पढ़ना है तो आज की नए वीडियो आप सभी के लिए important है तो राष्टरपती की शक्तियों के बात करेंगे तो राष्टरपती के पास में कई शारी शक्तिया है सबसे पहले राष्टरपती की शक्तियों में बात करेंगे कार्य कारी शक्ति तो भारत की जो राष्टरपती है उसको ध्यानक ना है शासन से सम्मंदित कार्य उसी के नाम पर सारे के सारे किये जाते है सबसे पहले कारे-कारी शक्ति में क्या आता है कि भारत में शासन से सम्मंदित जितने भी कारे होते हैं वो सब राष्टपती के नाम पर होते हैं दूसरा वह नियम बना सकता है ताकि उसका नाम दिये जाने वाले आदेश और अनुदेश वैदो यानि कोई अगर दिये लागू होता है तो राष्टपती की सिगनेचर के साथ होता है तो उसे सिगनेचर का मतलब यह है कि वह राष्टपती के आदेश अनुसार लागू किये जा रहे है और वह vertically मना सकता है जिसमें केंदर सरकार स्हाज रूप से आरे कर सकते हैं मंत्री मंदल उपयूक्त रूप से कारे कर सकते हैं ऐसे नियम बनाते हैं इसके लावा पर्दान西 तर्था इसके अलावा हम देखते हैं विबिन राज्यों के राज्यापाल इन सभी की नियुक्ति है और शासनिक के तेया उन सबीकी शासन के जिम्मधारी यह सबीकी सभी यह आसी महवर्ति जो छेत्र है भारत के बार्ट के जो इलाके उन सुभी की शासन पर शासन की व्यवस्ता राष्टपती के हाथ में ही होती है यह आप सभी को ध्यान रखना है इसके अलाबा विदाही शक्तियों की बारे में बात करेंगे यह पहली कारे कारे शक्ति थी अब हम बात करेंगे राष्टपती की विदाही शक्ति के बारे में तो राष्ट्रपते की विदाई शक्ति सबसे पहले है कि वो संसद का सत्र बुला सकता है और अत्वा उच समय के लिए इस्तगित भी कर सकता है लोगसुबा को विगटित कर सकता है लोगसुबा को भंग कर सकता है और संसद के संयुक्त अधिवेशन का आवान कर सकता है अब आप बोलोगे संयुक्त अधिवेशन क्या होता है इन्हें के ऐसा अधिवेशन जिसमें लोकसुभा और राधियसभा दोनों एक जगा बैटती है और उस समय राष्ट्रपती ही उसकी अद्धक्षता करता है यह आप सभी को याद लेखने है इसके लाबा परतेक नए पर सम्मंदित संसद कोई भी कानून मनाना चाहती ही तो उस कानून को दुवारा से क्या कर सकता है इसके अलावा वै साइट्य विज्ञान कला और समाज तथा अन्य वेक्तियों के बीच में जियान रखना है बारा बारा वेक्ति को देखो जो भी वेक्ति साइट्य की विज्ञान की वजए से खेल की वज़े से जिन वेक्तियों ने भारत का गौरव उचा उठाया तो ऐसे वेक्तियों को क्या किया जा सकता है ऐसे वेक्तियों को हम देखते हैं कि राष्टपती 12 सदस्यों को क्या कर सकता है राज्यसवा में मनोनित कर सकता है इसके अलावा अ शुनावायोग के द्वारा किसी चेतरी में। जब भी राष्टपती ज्यानक ना है परदानमंत्री इनसब का इलक्षन क्यों तो शुनावायोगी करवाता है। अगल राष्टपती के प्रमिशन लेंगे उसके बाद ही हम संसद में पेश कर सकते हैं इसके अलावा वार्षिक वित्य विवरण केंद्रिय बचेट पर संसद के समक्ष रखा जाता है जब राष्ट्रपती उसमें मौजूद होगा होती समें केंद्रिय बचेट रखा जाएगा अनुदानों की कोई अकासमिक निदी है जिसे सरकार कभी यूस करेगी ऐसे इस्तिती में यूद्य करता है यह द्यान रकना राष्ट्रपति अपने परसनल यूज के लिए नहीं कर सकता तो राज्य केंद्र के बीच में राज्यसु को बटवारे के लिए पांच वर्ष में एक वित्य आयोग का गृतन करता है कि विच्छे विठ्रे रूप से कारह रही ज़ो द्रह भी टेक्स कलेक्ट वाए उसके नियाईदीश उसके नियाईदीश उसके नियाईदीश उन्हें की नियुक्ति होती यृप तोट की नियांदेस्न सभी को सपत दिलने का काम जो इसके बाद मेरे समय की किसी भी जो भी हमारी दूसरा सदन है आप सब्सक्राइब पर तरीके समझेगे कि उस्तम न्याले जो है उसमें अगर सरवचे न्याले चाहती है कि कोई कानून मन रहा है उसकी जाच करना या राष्टपती उससे सला मांगना चाहता है तो राष्टपती उससे सला भी ले सकता है परूंतु सरवचे न्याले उससे सला देगा ही देगा यह कोई बात्देकार जली बात करें वह किसी बी अपरादी को दोशी अपरादी उसको इसके डाजर को बढ़ा सकता है टन्ड को बढाने का मतलब विद्ध्य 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 वि सबसे बड़ा प्रशासनी गजिकारी माना जाता है राजदूत माना जाता है या कोई भी व्यक्ति जो है जो हमारे इस देश के बाहर काम कर रहा है तो वह अगर आप देखोगे तो वह क्या करेगा इसके लाओ अगला पॉइंट है सैनिक सक्ति में राष्ट पती जो है वह सभी सतर है कि सैनिक टुक्णियों जो है उसकी समता जलती ना वायू सीना इन सभी पर पूरी तरीके से वह अपना कंट्रोल रगता है और ध्यानक ना है कि अब युद्धी जैसे स्तिति हो जाती है ना युद्धु वसमापत हो जाता है अफ़िसी में त 돌ी सांगों से वो चाहे तो इक सकता है उसको अपकर सप्लाल लकाने की विश्टित आपकर कर आपकर है उत्र श्रूमें बताये हिश्टा फक्रु रुदीन अली झालगाए आ gets सब्सक्राइब कर सकता है और साथ ही साथ में यहां पर आप सभी को ध्यान रखना है सभी को ध्यान कर सकता है और यह साथ की सारे के सारे फंक्शन्स ते किसके राश्च्रपती के कुछ और वी फंक्शन्स है यह आप से इनफ है यू कें राइट इट आप इस चीज को याद कर सकते हो बाकी मिलते हैं आप सबी से अपनी अवली वीडियो में जय हिंद जय बाद